साथियो अस्सलाम आलेकुम नमस्कार जोहार अदाब अभिनंदन माहे रमजान मुबारक हो साथियो खुसियां बाटने से बढ़ती है कम नहीं होती है बुराई होनी चाहिए ताकि अच्छाई उस पर अपनी पविर्ता सिध कर सके तीन चीजे जाइदा देर तक नहीं छुप सकती सूर्ज, चंद्रमा और सत्य तो साथियो ध्यान रहे ये खास करके माहे रमजान का दीन चल रहा है और हमारे वेश्ट बेंगॉल से एक दादा आये हुए है बच्पन में इनका पाउं जो है बैल गाड़ी का जो चक्का है पहिया है कट गया था तब से ये चलने में असमर्थ हैं लेकिन हम इनकों कहते हैं कि हमेशा आप आईए क्या नाम है आपका आनन्द जी जो वेश्ट बेंगॉल से हर फेस्टेवल में इद हो बकरीद हो कोई भी तेहवार हो दुरगा पुजा हो होली हो दिवाली हो इस तेहवार में कम से कम आप हमारे यहां आए और इस मंच पर आज हमारे एक मौसी जी एक बुढ़ी महिला वेश्ट बेंगॉल कूल्टी से आई हुए है कहां से हैं आप कूल्टी आजाद बच्सी से आई हुए है यह हमारे यहां आई तो हमने इनसे पूछा कि कपड़ा उपड़ा हो गया है मौसी जी तो बोरा बेटा कपड़ा ही नहीं हुआ है तो यह मौसी जी को हमारे तरब से खास करके एक साड़ी है जो इद के दिन यह पहनेगी इसमें साया भी दिया जा रहा है तकी खास करके यह इसमें पढ़ेगी और यह जो है वक्त जो है अगर आप चाहो तो आपके घर के अगल बगल भी इसी तर का काम कर सकते हैं और क्या बता रहे थे मौसीजी एक अच्छा नतनी भी है आपका आज कितना साल का है 11 साल की एक नतनी भी है इनके पास इसको आप रखिये तो साथियो यह आपके लिए एक बढ़े हा लुंगी ला दिये हैं इसको पहनिएगा और साथियो खवाइस नहीं साथियों ख्वाइस नहीं मुझे महसूर होने की आप मुझे पहचानते हो बस इतना ही काफी है अच्छे ने अच्छा और बुरे ने बुरा जाना मुझे क्योंकि जिसकी जितनी ज़र्रत थी उसने उतना ही पहचाना मुझे तो ये भाईया को भी हम कम से कम मान लिजे काम करने से हमें संतूष्टी मिलता है तो ये छोटा सा सोसल मेसेज है आपके घर के अगल बगल इसी तरह कोई अगर मिल जाए, तो आप कोशिस करो कि मान लिजिए आप पैसा वाला है, आप कपड़ा पहन सकते हैं, लेकिन बहुत ऐसे भी लोग हैं जो नया कपड़ा नहीं पहन पाता है और उसका जो ईद का जैसा नहीं लगता है, बकरीद का जैसा नहीं लगता है, उसको तो हम चाहेंगे कि हमारी मौसी जी इस मंच पर आई हुई है यह जो है इसको आप 500 रुपिया और रख लिजिए उनको कपड़ा खरिद दीजिएगा नतनी को नतनी को बुलिएगा कि तुम्हारा एक भाई है मुबारक अंकल है जो अभी बिराजमान है जारखंड के धर्ती प दीपक रौसन किये जा सकते हैं फिर भी उस दीपक की रौसनी कम नहीं होती उसी तरह खुशियां बाटने से बढ़ती है कम नहीं होती यह मेरा मानना है तो मौसी जी थोड़ा हमको आशिरबाद आप दे दीजिए बाबा आड़बाब आड़बाब चलिए चलिए मौसी जी का आसिरबाद हमें मिल गया और थोड़ा आप भी आसिरबाद दे दीजिए हम इंडियन है हम हिंदुस्तानी है और हमें इद भी मनाना है दुरगा पूजा भी मनाना है होली भी मनाना है, बकरीद भी मनाना है, धरम के नाम पर देश को दो भाग में नहीं बटने देना है, साथियो एक छोटा सोशल मैसेज, आपकी एक छोटी सी सोच किसी के जीवन में आप खुसिया ला सकते हैं, इनिस सब्दों के साथ जय हिन, जय भारत और बंदे मातरम